बच्चों नमस्कार। लीजिए कक्षा बारहवीं के Physics में आज हम स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता लेसन से विभव ज्ञात करने के क्रम में dwidhruv k karan kisi bhi बिंदु पर विभव के लिए व्यंजक प्राप्त करेंगे। तो इसके पहले दो वीडियो में हमने देखा था कि dwidhruv k karan अक्षीय स्थिति में विभव का सूत्र और dwidhruv k karan निरक्षीय स्थिति या अनुप्रस्थ स्थिति में विभव का सूत्र का निगमन करना सीखे थे। और आज हम देखेंगे कि यदि कोई dwidhruv ए बी हो और उसके सापेक्ष कोई बिंदु P ऐसी है जो न तो इस dwidhruv के सापेक्ष, जो कि इस dwidhruv के सापेक्ष न तो अक्षीय स्थिति में है न ही निरक्षीय में है। अक्षीय में होता तो इधर सामने होता, निरक्षीय में होता तो इसके लंबवत मध्य बिंदु के लंब पर कहीं पर स्थित होता। क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं ये यहाँ पर है, इसका लंब इधर होगा तो ये यहाँ पर है P, जो यहाँ पी ओ ए बराबर कोण थीटा बनाते हुए कोई बिंदु P है जहाँ पर हमको dwidhruv k karan vibhav की गणना करनी है। तो बच्चों सबसे पहले इसका थ्योरिकल भाग आप वर्णन करोगे। आपको यहाँ पर लिखना होगा कि माना ये भी, ये भी क्या है, कोई dwidhruv है जो प्लस क्यू आवेश और माइनस क्यू आवेश से मिलकर के बना हुआ है। दूसरा पॉइंट आप लिखोगे कि इन दोनों के बीच की दूरी टू ए है। इसका मतलब ये हुआ कि इनके मध्य बिंदु O से ओ ए की दूरी ए और ओ बी की दूरी ए है। इन दोनों को हम मिला देंगे तो इसकी मुख्य अक्ष की लंबाई क्या हो जाएगी, टू ए हो जाएगी। अब बच्चों यहाँ पर हम ज्यामितीय रचना में ये देखेंगे कि इसके ए से बिंदु P को, यानी P की दूरी क्या है यहाँ पर, O से जो बिंदु P है उसकी दूरी R है।
और ये थीटा कोण बनाते हुए यहाँ पर रखा हुआ है, यानी यहाँ पर थीटा कोण बना रहा है मध्य बिंदु के साथ। तो यहाँ पर हमको P पर विद्युत विभव की गणना करनी है। अब बच्चों हम क्या करेंगे, A से P को मिलाएंगे और B से P को मिलाएंगे। ये तो आपका ज्यामितीय रचना में आ जाएगा। तो चलिए इसको मैं थ्योरिकल को लिख देता हूँ। तो बच्चों यहाँ पर मैं थ्योरिकल भाग, जो यदि ये प्रश्न आए तो आपको थ्योरिकल भाग लिखना ही पड़ेगा, केवल सूत्र लिखोगे तो काम नहीं चलेगा। थ्योरिकल भाग को लिख दिया हूँ जो अभी वर्णन कर रहे थे। माना ये भी कोई द्विध्रुव है जो प्लस क्यू आई एस और माइनस क्यू आई एस से मिलकर के बना है तथा इनके बीच दूरी टू ए है और इसके मध्य बिंदु ओ से आर दूरी पर बिंदु P है। ये मध्य बिंदु है, यहाँ से आर दूरी पर बिंदु P है, जहाँ वह इस तरह से है कि कोण पी ओ ए बराबर थीटा, जहाँ विभव की हमको गणना करनी है। ये तो आपका थ्योरिकल भाग हो गया। अब यहाँ पर हम ज्यामितीय रचना में ये ए से ओ पी पर लंब ए एन ए एम लंब डाले और इसी तरह से बी से यहाँ पर इसको इधर बढ़ाए तो बी से आपका यहाँ इस रेखा पर ओ एन पी पर बी एन लंब डाले। ये आपका ज्यामितीय रचना आपको करना होगा। ये जो ओ पी रेखा पर हम दोनों तरफ से लंब डालेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ज्यामितीय रचना से इस पर अब यदि हम लंब डालें तो ये भुजा यानी एम पी बराबर ए पी हो जाएगी। और यहाँ पर भी आप इसको इधर से लंब डालोगे तो ये हो जाएगा बी पी बराबर ये भुजा पूरा, ये बड़ी भुजा, ये दोनों भुजाएं बराबर हो जाएंगे। ये आप ज्यामिति की रचना से देख सकते हो। यहाँ पर ये लंब है तो यहाँ से आप लंब इस पर डाले हो तो इस रेखा पर ये जहाँ पर भी मिलेगा वो इस भुजा को इस भुजा के बराबर करेगी। तो ये है यहाँ पर। अब हम आ जाते हैं समकोण त्रिभुज। यहाँ एक लाइन और लिख देता हूँ, रेखा ओ पी पर ए से ए एम तथा बिंदु बी से बी एन, इधर लंब डाले हैं, बी एन लंब डाला, ये हो गया। तो समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ऊपर में आ जाते हैं पहले ए एम ओ में, ए एम ओ में, इसमें, इसमें हम देखेंगे कि कॉस थीटा यानी त्रिभुज ए एम ओ में कॉस थीटा का मान हमको यहाँ पर ये देखना है, क्योंकि ये भुजा जो है विभव के सूत्र में आएगा, यानी one upon four pi epsilon naught के, और उसके बाद क्यू अपान ए पी, ये दूरी इस ध्रुव, इस ध्रुव से इसकी दूरी ए पी आएगा। तो ए पी के बराबर हमको तो यहाँ पर नहीं दिया है, इसका मान कुछ नहीं दिया है, तो हम इस भुजा के सापेक्ष इसका तुलना करके इस ए पी के बराबर हमने अभी बताया कि इस ए पी के बराबर ये एम पी है, तो यहाँ इसका मान को वहाँ पर इस भुजा के बराबर रखेंगे। इसी तरह से यहाँ से इस भुजा की इस दूरी को नहीं दिया है, तो हम जो ये दिया है दूरी, यहाँ से जो आर है उसी में इसको आगे बढ़ा दिए और यहाँ से ये दूरी इस भुजा के बराबर हो गया। यहाँ पर ये लंब डाले, बी एन लंब डाले, तो ये भुजा बी पी के बराबर हो गया। और इसलिए अब हम माइनस क्यू आई एस के विभव में हम इस बी पी के जगह पर बी, पी एन को रखेंगे। इसीलिए जो है यहाँ पर हम त्रिभुज पर अध्ययन कर रहे हैं, क्योंकि हमको इतना दूरी चाहिए और ये दूरी हमको नहीं मालूम। यहाँ से एम से पी की दूरी चाहिए, क्योंकि ये इस भुजा के बराबर है जो उसके दूरी के और दूरी के बराबर आएगा। तो इसमें हम इसको प्राप्त करेंगे एम पी का मान। ये एम पी बराबर क्या हो जाएगा, आप यहाँ पर देखिए ओ से पी की दूरी है आर, और इसका मान यदि हम प्राप्त कर लें ओ एम बराबर, तो उसको उसमें घटा देंगे। तो इसी के लिए जो है हम यहाँ पर आ जाते हैं, कॉस थीटा बराबर आपका होता है आधार बटे कर्ण।
आधार बटे कर्ण। और इसलिए इसका आधार देख लीजिए, ये 90 हुआ, ये हो गया 90, क्योंकि यहाँ पर हम लंब डाले हैं तो ये छोटा कोण है थीटा, ये 90 है तो ये क्या हो गया, आधार हो गया। ये भुजा क्या हो गई, आधार भुजा हो गई, ये आधार हो गया। और इसका 90 के सामने की भुजा क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। और इसमें हमको चाहिए आधार बटे कर्ण, तो आधार का मान हम यहाँ क्या रखेंगे, ओ एम बटे ओ ए। यहाँ पर हम रखे ओ एम बटे ओ ए। अब ओ एम का मान, ओ एम का हमको नहीं मालूम है, ओ ए का मान हमको मालूम है, ए है, आधा दूरी क्या है यहाँ का, dwidhruv की आधा दूरी ए है, तो यहाँ पर हम ओ ए के बराबर ए रखेंगे। ओ एम को हम नहीं जानते तो यहाँ पर ए रख देते हैं, इसलिए कॉस थीटा बराबर आपका ओ एम बटे ए। और इसलिए बच्चों एक ओ एम बराबर अब यहाँ से हम प्राप्त कर लेंगे, ओ एम बराबर आपका हो जाएगा ए कॉस थीटा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ओ एम बराबर आपका मिल गया ए कॉस थीटा। तो अब ये दूरी कितना हो जाएगी, इधर ये पूरा का दूरी ओ से पी की दूरी आर है और ओ से एम की दूरी ए कॉस थीटा है, तो एम से पी की दूरी क्या होगी, इस पूरे दूरी में यानी आर दूरी में ए कॉस थीटा इस दूरी को घटा दोगे, यानी R minus A cos theta. तो ये तो हो गया पहला, यहाँ रख दीजिए इस समीकरण को, ओ एम का मान हम यहाँ पर प्राप्त कर चुके हैं। अब इसी तरह से ओ एन यानी इसका मान हमको प्राप्त करना है ये दूरी का, क्योंकि इस भुजा के बराबर यहाँ पर इसको लंब डाले हैं, तो ये जो भुजा है इसका मान हमको नहीं मालूम है, लेकिन इसमें हम इसके दूरी के बराबर हम प्राप्त कर सकते हैं, जो होगा यहाँ पर आर प्लस ओ एन, इधर का आर है इधर का ओ एन है, तो ओ एन को जोड़ देंगे तो आ जाएगा। तब ओ, ओ एन को प्राप्त करने के लिए चूंकि ये थीटा कोण है तो ये शीर्षाभिमुख कोण यहाँ पर हम देखते हैं ये है, ये भी कोण थीटा है, ये लंब है यहाँ पर, तो ये 90 और ये थीटा, तो ये भुजा क्या हो गई, आधार हो गया, ये भुजा आधार है और 90 का सामने का ये कर्ण है।
इस, इस तरफ में इस त्रिभुज में हम अब गणना करेंगे इसी तरह से। तो बच्चों इसी तरह से हम अब इस त्रिभुज पर आ जाएंगे ओ बी एन में या बी एन ओ में। इस त्रिभुज बी एन ओ में ये 90 अंश का है, इसको बीच में रखते हैं तो त्रिभुज बी एन ओ में क्या कॉस थीटा बराबर वही आधार बटे कर्ण। आधार का मान यहाँ पर हम इसको चुने, ये थीटा है क्योंकि इसे अभिमुख कोण है तो ये थीटा है, ये 90 का है तो ये आधार हो जाएगा और कर्ण 90 का सामने की भुजा कर्ण होगा, यानी ओ एन बटे ओ बी। अब यहाँ पर देखिए बच्चों, ओ बी बराबर क्या है, आधा दूरी मध्य बिंदु से आधा दूरी ए है, यहाँ पर हम ए रख देंगे, यानी ये हो जाएगा कॉस थीटा बराबर ओ एन बटे ए, यानी ओ एन बराबर अब हमको मिल गया ओ एन बराबर, इसलिए यहाँ पर लग लिख दीजिए, इसलिए ओ एन बराबर ए कॉस थीटा, ये भाग में ही इधर जाके गुणा हो जाएगा ए कॉस थीटा। अब हम सीधा सूत्र पर आ जाएंगे। तो बच्चों अब सूत्र की तरफ जाते हैं। बिंदु ए पर प्लस क्यू एस के कारण विभव, ये हम लेंगे V one, V one equal to आपका one upon four pi epsilon naught के हम नहीं लेते हैं अभी, यहाँ पर परावैद्युतांक को वायु निर्वात मान लीजिए, तो यहाँ पर यह हो जाएगा क्यू अपान ए पी, ये विभव का सूत्र है। अब ए पी के बराबर हम जो यहाँ पर लिए थे, इस ए पी बराबर आया है आपका ये, ये दूरी को इस ए पी बराबर एम पी को लिए थे तो यहाँ पर आया था आर माइनस। तो बच्चों यहाँ पर ए पी बराबर हम यहाँ मान रखेंगे ए पी का, तो यहाँ चित्र पर आ जाइए, इस ए पी के बराबर हमने माना है एम पी को, यहाँ पर ये लंब डाले तो ये भुजा इस भुजा के बराबर हो जाएगी, और इसलिए एम पी बराबर ओ पी, पूरा दूरी को हमको मालूम है आर है, ओ पी में ओ एम को घटा दिए, यानी ओ पी ऋण ओ एम, तब ये ए पी के बराबर ये बचा हुआ भाग बच बनेगा। इसी को हम यहाँ पर लिख दिए ओ पी ऋण ओ एम और ओ पी का मान है आर और ओ एम का अभी इसके पहले निकाले थे ए कास थीटा, तो R minus A cos theta हो गया। तो यहाँ पर ए पी की जगह पर इस R minus A cos theta को रख देंगे, तो we one बराबर हो जाएगा, we one बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटे R minus A, R minus A cos theta, इसको हम यहाँ पर रख दिए, ए पी की जगह पर R minus A cos theta रख दिए। अब बच्चों हम ये तो प्लस क्यू एस कारण है, अब माइनस क्यू एस कारण बिंदु पी पर विभव, इसी तरह तो बच्चों यहाँ पर माइनस क्यू एस के कारण पी पर विभव, तो इसको हम ले लेते हैं we to, we to बराबर आपका हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, चूँकि ये अदिश है तो उसके चिन्ह के साथ लिखिए माइनस क्यू बटे आपका ये दूरी, यहाँ पर आप देखेंगे बी पी दूरी को ले लोगे, ये दूरी है, यहाँ से इस ध्रुव से दूरी बी पी है, यहाँ पर हम बी पी लिखेंगे। अब बी पी बराबर हम देखेंगे कि बी पी के बराबर क्या होगा, तो यहाँ पर आप ध्यान देंगे इस भुजा को यहाँ से हम लंब डाले तो ये बड़ी भुजा इस बड़ी भुजा के बराबर हो जाएगी, और तब यहाँ से दूरी आर है और इस भुजा की दूरी तो इतना यहाँ तक है, ये बी पी के बराबर क्या है, एन पी है। तो इस पूरे दूरी में हम ये देखेंगे कि इधर को जोड़ देंगे आर में तो आ जाएगा, यानी आर प्लस ओ एन, इधर का क्या है आर है, यानी ओ पी धन ओ एन, इसको यहाँ तक करोगे आप ओ एन, क्योंकि ये पूरा जो है इस दूरी के बराबर है। तो चलिए अब हम ले लेते हैं बी पी बराबर, यहाँ बी पी बराबर आपका एन पी बराबर आपका हो जाएगा ओ पी धन ओ एन बराबर R plus A cos theta.
ध्यान देंगे यहाँ पर जो है ये दूरी आर प्लस इधर ए कास थीटा, क्योंकि हमने ओ एन बराबर निकाला है ए कास थीटा। यहाँ पर देखेंगे ओ एन बराबर है हमारा ए कास थीटा, यहाँ से यहाँ तक की दूरी ए कास थीटा, ओ एम के बराबर भी ए कास थीटा है। अब यहाँ पर हम इस मान को R plus A cos theta को इस बी पी के जगह पर रख देंगे, यानी we to बराबर तब हो जाएगा one upon four pi epsilon naught minus Q upon R plus A cos theta. ये आपका समीकरण दे देते हैं इसको दो और इसको समीकरण ले लेते हैं एक, जो we one का मान आए लाए हैं उसको वन कर देते हैं, इसको टू कर देते हैं। अब हमारा कुल विभव क्या हो जाएगा, V equal to, चूंकि अदिश है तो V को V बराबर हमारा होगा V one plus V two. तो बच्चों विभव चूंकि अदिश राशि है अतः P पर परिणामी विभव V equal to V one plus V two. V one का मान जो लाए हैं यहाँ पर रख देंगे और we to का मान जो भी प्राप्त किए हैं उसको भी यहाँ पर रखेंगे। तो we one का मान है one upon four pi epsilon naught Q upon R minus A cos theta, ये है प्लस प्लस का प्लस we to का मान है आपका one upon four pi epsilon naught minus Q upon R plus A cos theta. ये समीकरण एक और दो से हम इसको लिए हैं। अब बच्चों यहाँ पर हम ये देखते हैं इसमें जो कॉमन है उसको बाहर निकाल देते हैं। क्या है कॉमन, क्यू है, दोनों ऊपर में क्या है क्यू है, नीचे में क्या है फोर पाई एप्सिलॉन not, इसको बाहर कर देते हैं, जो बचेगा उसको अंदर रखेंगे तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, Q को यहाँ पर बाहर ले गए तो क्यू कर दिए, Q upon four pi epsilon naught बचा अंदर में हमारा ब्रैकेट में रख देते हैं, ये हो गया। यहाँ पर क्या बचा one upon R minus A cos theta, और यहाँ पर बचा ये, चूँकि ये माइनस है तो यहाँ पर क्यू को ले गए हैं तो क्या बचा यहाँ पर माइनस, तो ये माइनस हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा माइनस एक बटे फोर पाई एप्सिलॉन not बाहर चला गया, तो ये हो गया यहाँ पर R plus A cos theta, ये यहाँ पर बचा हुआ है, क्यू को तो बाहर ले गए हैं, यहाँ पर फोर पाई एप्सिलॉन not को भी ले गए हैं, तो ये, ये, ये चला गया और ये चला गया, तो यहाँ पर माइनस का ये माइनस कर दिए और एक बटे R plus A cos theta यहाँ पर आ गया। अब ये आपका ब्रैकेट बंद कर दिए। अब इसको हम तभी घटा पाएंगे जब इनका लस मालूम हो, तो इसके लिए हम करते हैं इसको इधर गुणा कर दिए, इधर इसको इधर गुणा कर दिए और इसका नीचे का नीचे से गुणा कर दिए, तो ये होगा Q upon four pi epsilon naught आपका, इसका एक से गुणा करोगे तो R plus A cos theta आ जाएगा, R plus A cos theta minus का माइनस हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका इससे गुणा करेंगे तो ये इसको जो है हम एक बार ब्रैकेट में रख देते हैं अंदर में छोटा कोष्टक में, तो ये हो जाएगा R minus A cos theta, और तब इस कोष्टक को खोलोगे तो ये माइनस में चला जाएगा और ये प्लस में हो जाएगा, जो अगले स्टेप में इसको हम करेंगे। नीचे का क्या हो गया, ए प्लस बी और A minus A plus B A minus B, ये सूत्र के रूप में है, यानी A square minus B square बराबर होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो इसका हो जाएगा आर स्क्वायर सूत्र के रूप में R square minus A square cos square theta, ये सूत्र के रूप में है। A plus B A minus B equal to A square minus B square, तो ये ए स्क्वायर और माइनस का माइनस बी की जगह पर ए कास थीटा है, तो ये पूरे का स्क्वायर करोगे तो A square cos square theta हो जाएगा। अब बच्चों इसको हम कोष्टक को खोल देंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा और ये प्लस हो जाएगा। चलिए अब अगले स्टेप में इसको कर देते हैं, क्यू बटे फोर पाई एप्सिलॉन not, ये हो गया R plus A cos theta, इसका हो गया, ये हो गया minus R plus A cos theta, ये प्लस हो गया, ये माइनस है, माइनस है यहाँ पर। अब ये इसको हम फिर से लिख देंगे, ये जो है बुक में डायरेक्ट दिया है तो आपको यहाँ पर अच्छे से समझ आएगा। R square minus A square cos square theta. अब बच्चों यहाँ पर माइनस में है आर, प्लस में है आर, निरस्त हो जाएगा, बचा A cos theta plus A cos theta यानी टू ए कास थीटा ऊपर में बचा। चलिए अब हम इसको अगले स्टेप में Q upon four pi epsilon naught ऊपर में बच गया टू ए कास थीटा, यानी A cos theta A cos theta को जोड़ोगे तो क्या आएगा, टू ए कास थीटा आएगा। नीचे का हमारा हो गया R square minus A square cos square theta, ये इसका यहाँ पर लिख दिए। अब बच्चों यहाँ पर हम ये ले लेते हैं कि इसमें ये ऊपर में आप देख रहे हैं ये क्या है, यहाँ पर ये गुणा के रूप में है, टू ए इंटू क्यू बराबर आपका क्या होता है, द्विध्रुव आघूर्ण पी होता है। तो इसको हम चेंज कर देंगे, ये क्यू इंटू टू ए बराबर पी रख देना है आपको। तो ये सूत्र आपका हो जाएगा पी कास थीटा बटे फोर पाई एप्सिलॉन not और इधर हो गया R square minus A square cos square theta. ऊपर का यहाँ पर बगल में लिख दीजिए क्यू इंटू टू ए बराबर पी द्विध्रुव आघूर्ण। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो आपका सूत्र है इसमें एक चेंज और करना है हमको, जो है इसमें इस भाग को नगण्य मान लेना है। कैसे मानोगे, जब ये बिंदु P की जो दूरी है R, ये बिंदु P की जो दूरी R है उस के जो A की तुलना में बहुत ज़्यादा है, यानी A बहुत छोटी हो, जब, जब यहाँ पर लिख देंगे किंतु R बहुत बड़ा है A से, तो ये जो है स्क्वायर यहाँ पर करेंगे, ए स्क्वायर का मान को हम उपेक्षा कर सकते हैं कि उपेक्षा कर सकते हैं, क्योंकि उसकी वर्ग यदि करेंगे छोटी राशि है, कर सकते हैं करने पर, तो ये हो जाएगा। यदि छोटी राशि है उसका वर्ग करोगे तो और छोटी राशि मिलेगी, इसलिए हमारा अब ये सूत्र है, ये भाग को हम छोड़ देंगे और इसलिए हमारा ऊपर का आ जाएगा, यानी कुल परिणामी भी बराबर आपका हो जाएगा one upon four pi epsilon naught P, और इधर बच गया ऊपर में कॉस थीटा बटे, यहाँ पर इस भाग को हम नगण्य मान लिए हैं, ये इसके साथ गुणांक में है, ए स्क्वायर को हम नगण्य मान लिए तो बचा हमारा आर स्क्वायर। ये आपका विभव का सूत्र है किसी भी बिंदु पर, यानी किसी भी बिंदु पर न अक्ष में हो न निरक्ष में हो, तब विभव का जो सूत्र होगा ये V equal to one upon four pi epsilon naught P cos theta बटे आर स्क्वायर। तो बच्चों वीडियो में अंत तक रहने के लिए धन्यवाद।